Hey guys, welcome to Entertainment Point. Hope so you are doing well. First of all, आप सबको ईद उल अज़हा मुबारक। और सुनाई कैसे हैं आप लोग? ये है जी Chand rat का और प्लस ईद के first day का व्लॉग। ये मैंने लगवाई थी मेहंदी। मेहंदी का कलर बहुत अच्छा आया था। ज़ाहिर सी बात है ईद हो और मेहंदी ना लगाएं, मेहंदी के बगैर तो ईद अधूरी होती है ना। तो फिर साथ हम सब सिस्टर्स ने मेहंदी लगवाई। उसके बाद मैंने सोचा थोड़ी सी क्लींजिंग कर लीजिए, फेस भी तो अच्छे से नज़र आना चाहिए ना, अच्छे वाला। फिर जी शाम को हमने ये, क्योंकि अरफा का भी दिन था, तो हमने ये जलेबियाँ मंगवाई, जिसे चमचम भी कहते हैं, वो मंगवा कर बांटी भी थी और ख़ुद भी खाई थी। फिर मीठे के साथ तो मैंने नमकीन बना लिया, नूडल्स बनाए थे वो हमने खाए थे, क्योंकि आगे मैंने बहुत हार्ड वर्क करना था। अच्छा जी, ईद वाले दिन हम बनाते हैं कस्टर्ड। तो कस्टर्ड होता है हमारा रफ़ान वालों का वनीला फ्लेवर होता है। आप लोग बताना आप लोग क्या बनाना पसंद करते हैं। तो कस्टर्ड हम ऐसे बनाते हैं, मैंने लिया एक पैन में दूध, दूध के अंदर जब उसे बॉयल आना स्टार्ट हो गया उसके बाद मैंने डाली चीनी, चीनी के अंदर मैंने उसको डाली छोटी इलायची। फिर जितना मुझे कस्टर्ड की कंटेंसेस चाहिए थी उतनी वो मैंने ली और दूध के अंदर मिक्स कर दिया। टेन टू फिफ्टीन मिनट्स मैंने उसे बॉयल, मतलब कि दरमियानी आंच पे, तेज़ आंच पे, अपने स्लो आंच पे भी गर्म किया। अच्छा जी, ये मैंने लिए थे डेकोरेशन के लिए। ये मैंने एक बाउल लिया, उसके अंदर मैंने पूरे पूरे केक ऐसे डाले थे और एक बाउल में मैंने छोटे छोटे केक क्रश कर लिए थे। ये फ्रूट केक्स थे। और कुछ मैंने अलमंड्स लिए थे, कुछ अलमंड्स मैंने पूरे पूरे लिए थे और कुछ थोड़े थोड़े लिए थे। जो थोड़े थोड़े वाले इनको पीसेस कर लिया था वो मैं ऐसे पहले केक के लिए बिछाई, फिर कस्टर्ड की, और ऊपर फिर मैंने अलमंड्स डाल दिया, ठीक है। और फिर इसके ऊपर अगेन मैंने एक केक की लेयर डाली इसके ऊपर, और फिर जो मैंने क्रश किया हुआ फ्रूट केक था ना वो इसके ऊपर देखिए गार्निश कर दिया, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इतना मज़े का लगता है ना, और उसे फुल ठंडा करके मैंने खाया, हमने खाया ईद वाला दिन, बहुत मज़े का था। आप लोग बताना आप लोग क्या बनाते हैं? हम ऐसे बनाते हैं और हमारी जो कुर्बानी होती है ना फर्स्ट पे ही हो जाती है, मतलब कोई मॉर्निंग में हो जाती है। तो ये मैं और मेरी कज़न छोटे से टिकटॉक के वीडियोस बना रही थी, क्लिप शूट्स कर रही थी, और फिर मैं आपको दिखा रही थी। मेरा ग्रीन कलर का ड्रेस था, बहुत अच्छा था। और ये साथ के मैंने बैंगल्स के साथ मैच कर ली थी, इसके साथ बैंगल्स के साथ ही मैं अब अपनी थोड़ी थोड़ी क्लिप शूट्स कर रही थी टिकटॉक्स के। तो आप लोग बताना आप लोगों की ईद कैसे गुजरी? हमारी तो बहुत अच्छी गुजरी माशाल्लाह से, बहुत मज़ा आया। ये मेरी सिस्टर का ड्रेस था तो मैं उसको दिखा रही थी। अच्छा जी, इस ईद पर ना हम बहुत देर बाद फैमिली से इकट्ठी हुई थी, बहुत ईद बाद, तो इस वजह से हमने एक दूसरे को गिफ्ट्स भी दिए। मैंने अपनी कज़नों को छोटी छोटी सी ईदी के पैकेट्स बना के दिए जिसमें बैंगल्स थी, मेहंदी थी, पोनियाँ थी, पिंस थी, मतलब कि छोटी छोटी जो ऐसी चीज़ें होती हैं ना वो मैंने सारे उनके पैक करके दी थी। और फिर ज़ाहिर सी बात है उनको भी बहुत माशाल्लाह से ईदी मिली थी। तो आगे हमने वो क्लिप्स शूट्स वगैरह किए। ये सारे हमने ना मतलब कि एक दूसरे को दिए थे ताकि ईद की खुशी में शरीक हो सके ना, मोहब्बत बढ़ सके हमारी। तो इसके बाद मैंने लिखा भी था उनके नेम्स के साथ, मैंने लिख दिया था ईद मुबारक साथ। और जी ये हम दिखा रहे थे कि जी हमारे सबके पास इतनी ईदी इकट्ठी हो गई, चलो आओ बाहर चलते कुछ खाने पीने के लिए।
ये मैं वो अपने क्लिप्स शूट्स कर रही थी कि जी वाह अच्छा इनके पास ये भी नए नए नोट सारे के सारे। ये सेवेंटी फाइव वाला नोट पता नहीं आजकल चलता भी है कि नहीं चलता, लेकिन दे देते हैं, मुझे बताना चलता है। ये आज का छोटा सा वीडियो बनाई थी, वीडियो पसंद आई थी तो चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much.